नमस्कार दोस्तों, dr Dahiya physiotherapy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं घुटनों के बैक साइड यानी कि घुटने के पीछे की तरफ होने वाले दर्द के बारे में। तो दोस्तों, अगर आप या आपकी फैमिली में किसी को ये दिक्कत है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत खास होने वाली है। और सबसे पहले दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब सब्सक्राइब कर दें और जो साथ में बेल आइकन है, घंटी का निशान है, उसे प्रेस कर दें ताकि जो हम वीडियो आगे बना रहे हैं नई, उन वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप हमारी वीडियो मिस ना कर पाएँ। दोस्तों, हमारे घुटने के पीछे बैक साइड में दर्द होने के कई कारण हो सकते हैं। जैसे कुछ लोग गेम करते हैं, जैसे कुछ लोग हॉकी खेलते हैं या फुटबॉल खेलते हैं या कोई और भी गेम करते हैं, या कुछ लोग जैसे घर का काम करते हैं या खेती करते हैं जो लोग, उनके लिए ये दिक्कत बार-बार उनको सामने आती रहती है। बहुत से लोग कहते हैं कि घुटने के बैक साइड एक स्वेलिंग हो गई है, वहाँ पे एक गांठ सी बन गई है और वो काफ़ी पेन कर रही है। तो दोस्तों, ऐसे में क्या करना चाहिए हमें और ये क्यों होता है, आओ आप जानते हैं इस बात के बारे में। दोस्तों, घुटने के बैक साइड में एक फ्लैट मसल होता है जिसे हम Popliteas muscle बोलते हैं। ये जैसे मैं अभी बता रहा हूं कि आपको ये घुटना है हमारा और इस घुटने के बैक साइड यहाँ पर Popliteas muscle है, जो मसल हमारे घुटने को, जो ये जो दो हड्डियां होती हैं घुटने की, नीचे की जो हड्डी होती है इसे हम टिबिया बोलते हैं और ये ऊपर की हड्डी है जिसे हम फीमर बोलते हैं। और इन दोनों हड्डियों को जब ये हड्डियां देखो, जब ये मूव करेंगी तो मूव करते टाइम ये हड्डियां ये हल्का सा ट्विस्ट करती है, ऊपर की जो हड्डी है वो जब हल्का सा ट्विस्ट करेगी, ट्विस्ट करने के बाद वो बेंड करेगी और उस ट्विस्ट को प्रॉपरली तरीके से करने के लिए कि घुटना एकदम से निकल ना जाए या घुटना एकदम से सीधा नीचे की तरफ ना जाए, तो वो काम ये मसल करती है जिसे हम Popliteas muscle बोलते हैं। और दोस्तों क्या होता है कि Popliteas muscle के अंदर आ, किसी कारण से, जैसे जिस टाइम हम खेल रहे हैं या काम कर रहे हैं तो बार-बार वो जब हम उसे यूज़ करते रहते हैं, बार-बार वो कर, मूव करते रहते हैं हम, तो क्या होता है कि उसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है और इन्फ्लामेशन के साथ-साथ वहाँ पे स्वेलिंग, रेडनेस, ये सारी दिक्कतें हो जाती हैं। मसल्स कई बार स्ट्रेच हो जाती है ओवर, तो ये सारे उस कारण से दिक्कतें हो सकती हैं।
तो उसके बाद क्या होता है दोस्तों कि ये जो घुटने के बैक साइड का एरिया है, ये जो बैक साइड का एरिया है, यहाँ पे एक गांठ टाइप बन जाता है, या हम कह सकते हैं स्वेलिंग आ जाती है, सोजिश आ जाती है, और फिर वो बहुत पेन करता है। वो घुटना मोड़ने में भी दिक्कत पैदा करता है, घुटना सीधा करते हैं तो भी दिक्कत होती है, काम करते टाइम जब हम कोई काम करते हैं तो भी बहुत सारी दिक्कत होती है। जैसे अभी मैं आपको बताऊं कि जो आदमी गेम करते हैं, जो फुटबॉलर हैं या जो हॉकी प्ले करते हैं, तो उनको क्या है कि बार बार उनको भागना पड़ता है और एकदम से रुकना पड़ता है और उसके बाद फिर बॉल पास करनी होती है। तो ये सारी एक्टिविटी करने में उन्हें बहुत सारी दिक्कत आती है। या घर पे काम करने वाली जो गृहिणियाँ हैं उनको भी बार बार ये दिक्कत आती है। वो कहती हैं कि हमें तो बैठना बहुत मुश्किल हो जाता है जी, और हमें खड़ा होना बहुत मुश्किल हो जाता है बैठने के बाद, हमें ये स्वेलिंग है ये ढंग से बैठने नहीं देती, हमारी टांग कंप्लीट बैंड नहीं होती, मुड़ती नहीं है। या जो खेत में काम करने वाले लोग हैं जिन्होंने कस्सी से काम करना होता है उनको झुक के काम करना पड़ता है, आधा घुटना बैंड रहता है उनका, उसकी वजह से उनको स्वेलिंग इन्फ्लेमेशन हो जाता है। तो वो भी बार बार ये बात कहते हैं कि हम ढंग से काम नहीं कर पाते। जब हम कसी का काम करते हैं तो दो मिनट चार मिनट के बाद बहुत ज़्यादा पेन, सीवियर पेन हो जाता है घुटने के बैक साइड, जो हमें काफ़ी दिक्कत करता है। तो दोस्तों ये अभी मैं आपको बता चुका हूँ कि Popliteas muscle में इन्फ्लेमेशन, रेडनेस या स्वेलिंग की वजह से ये दिक्कत होती है। तो इसको हम ठीक कैसे कर सकते हैं, अब है ये दूसरा हिस्सा, ठीक कैसे करना है इस दिक्कत को। तो दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले आपने किसी जेल से सेकाई करनी है, क्योंकि मार्केट में बहुत सी जेल आती हैं। आप किसी भी अच्छी कंपनी की जेल लें और जेल से आपने मालिश नहीं करनी, जोर से उसको रगड़ना नहीं है हमने, और जोर जोर से मालिश नहीं करनी। हमने क्या करना है कि जैसे ऐसे हाथ के ऊपर जेल हम लगाते हैं, लगाने के बाद उसको हम हल्के हाथ से, बिल्कुल ऐसे हल्के हाथ से करेंगे दो चार बार। और जब जैसे जो वाइटनेस होती है जेल की, जब वो वाइटनेस खत्म हो जाएगी ऐसे करने के बाद, एक मिनट के बाद, तीस सेकंड के बाद, तो हम उसको छोड़ देंगे। और फिर क्या करना है हमने कि 10 मिनट के लिए जो जेल लगी हुई है घुटने के बैक साइड के मसल के ऊपर, हमने उसको 10 मिनट के लिए छोड़ देना है रिलैक्स। हो सकता है कि जो जेल वाइट नहीं होती, जो ट्रांसपेरेंट कह सकते हैं हम, जो जेल होती हैं उनकी वाइटनेस ना खत्म हो, तो उसका हमने ये अंदाज़ा लगाना है कि जो जो जेल है वो जेल कब तक हमें लग रहा है कि वो काफ़ी कम हो गई है, स्किन के ऊपर दिखाई नहीं दे रही, उसके बाद हमने उसको छोड़ देना है। और 10 मिनट छोड़ने के बाद उसके बाद दोस्तों हमने सेकाई करनी है घुटने के बैक साइड। तो सेकाई कैसे करनी है, सेकाई हम वाटर बॉटल से भी कर सकते हैं, सेकाई हम वाटर बैग आते हैं इलेक्ट्रिक उससे भी कर सकते हैं, हॉट पैक आते हैं उससे भी कर सकते हैं। जैसे भी आप सेकाई करना चाहो, आपके पास बहुत से मेथड होंगे। हम सिर्फ इस चीज़ का ध्यान रखें कि हीट ओवर ना हो, स्किन जले ना, सिर्फ इस चीज़ का ध्यान रखना है। और हमने उसके बाद क्या करना है कि जो Popliteas muscle है उसकी हमने जहाँ जिसके ऊपर हमने जेल लगाई थी हल्के हाथ से, उसकी हमने 10 से 15 मिनट या 20 मिनट हमने सेकाई करनी है। और सेकाई करने के बाद हमने क्या करना है दोस्तों, कि उसको छोड़ देना है। और आप महसूस करोगे कि पाँच से सात दिन के अंदर, यानी कि एक हफ्ता मोस्टली हफ्ते में आपको काफ़ी अच्छा रिलीफ फील होगा। और जब आपको काफ़ी अच्छा रिलीफ फील होने लग जाएगा, उसके बाद आपने कुछ स्ट्रेचिंग exercise करनी है, जो भी मैं आपको बता रहा हूँ। एक दो स्ट्रेचिंग exercise है, ज़्यादा कुछ नहीं है, उसमें आपके पाँच से सात मिनट लगेंगे, तो वो exercise आपने करनी है। दोस्तों अभी मैं बता रहा हूँ आपको स्ट्रेचिंग exercise. तो दोस्तों हमने क्या करना है, हमने एक टॉवल ले लेना है ऐसे, और उस छोटे टॉवल को हम थ्री फोल्ड या फोर फोल्ड कर लेंगे, यानी कि हम उसको मोड़ लेंगे। उसके बाद क्या करना है कि जो हमारे पैर का पंजा है उसको हमने टॉवल के ऊपर रख देना है। टॉवल के ऊपर रखना के बाद हमने पैर को थोड़ा सा मोड़ लेना है, ट्विस्ट कर लेना है, ठीक है, सॉरी बाहर की तरफ मोड़ लेना है हमने। बाहर की तरफ मोड़ने के बाद हम क्या करेंगे कि हम दूसरा पैर हल्का सा पीछे ले जाएंगे और घुटने को मोड़ने की कोशिश करेंगे। ऐसे घुटना मोड़ेंगे और इसको होल्ड करेंगे फाइव सेकंड के लिए, one two three four five, और उसके बाद फिर हम उसे छोड़ देंगे ढीला। उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, हम फिर मोड़ेंगे हल्का सा, मोड़ने के बाद उसको फाइव सेकंड के लिए होल्ड करेंगे और फिर उसे छोड़ देंगे। तो दोस्तों इस exercise को हमने चार से पांच बार या पांच से दस बार हम इस exercise को स्टार्टिंग में कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों दूसरी exercise, उसके बाद दोस्तों दूसरी exercise में हमने क्या करना है, हमने किसी चेयर या स्टूल पे बैठ जाना है, पंजा उठाना है। पंजा उठाने के बाद पंजा बिल्कुल अपनी तरफ खींचना है, बिल्कुल उठाने के बाद सीधा जब हमारी टांग बिल्कुल सीधी हो जाएगी उसके बाद पंजा हम अपनी तरफ खींचेंगे। पंजे के जो उंगलियों का जो फोर्स है, यहाँ का जो फोर्स है, वो अंदर की तरफ खींचेंगे बहुत जोर से। आप महसूस करोगे कि नीचे की जो मसल्स है वो काफी खींचेंगी और उसको हम होल्ड करेंगे फाइव सेकंड के लिए, one two three four five, और फिर उसके बाद छोड़ देंगे उसको, रिलैक्स छोड़ देंगे। उसके बाद दोबारा इसको खींचेंगे अपनी तरफ, अंदर की तरफ बहुत जोर से, और उसको फाइव सेकंड के लिए होल्ड करेंगे और होल्ड करने के बाद हम उसे छोड़ देंगे। तो दोस्तों दस से पांच से दस रेपिटेशन हम इसकी करेंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो घुटने के बैक साइड होने वाले दर्द के लिए या घुटने के बैक साइड होने वाली स्वेलिंग के लिए या उससे होने वाली दिक्कतों के लिए। तो दोस्तों आप लोगों को हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं प्लीज़ हमें कमेंट करके बताएं और हमारे चैनल को सब सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी जो इंफॉर्मेशनल वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप हमारी वीडियो को मिस ना करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।
Yeah.